सीड आक्ट में बदलाव की तयारी और इस खबर पर बाचीत करने के लिए हमाई साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं कृशी विशेशग्य डिवेंद्र शर्मा जी दिवेंद्र जी भावा स्वागत है किसान बुलेटिन में ये एक अच्छी खबर विंटर सेशन में हो सकत हैं कि एक नया सीड आक्ट जो है पुराने सीड आक्ट 1966 को रिप्लेस करें क्या खामिया है मौजूदा आक्ट में जो की जिनको दुरुस्त किया जा सकेगा कि जो सीड आक्ट आप 1966 के बात कर रहे हैं वो 2004 में एक एफट हुआ था सीड बिल 2004 लाकर जो अभी तक पार्लिमेंट में कभी आता है कभी बाहर करा जाता है और ये प्रॉसेस चलती रही है बहुत चटिल थी क्योंकि इसमें बड़ी कंट्रोवर्सी थी बहुत सेंस्टिव है और इतना ताइम लगा इसको 2004 से अभी तक कुछ इसमें नहीं हो पाया तो मुझे रहता है कि अगर अगर विंटर सेशन में आता है उससे पहले भी पहली बात ही है कि इसमें बहुत चर्चा होने की जरूरत है जैसे कि पहले हुआ था और फिर इसको विंटर सेशन में ला है विलकुल करने की ज़ूरत है क्योंकि लाइजπό कि पनाया जाए सेटेट की प्रोसेस के ना पूरा जो होता है वो ना पारंग किया जा लेकिन कम से कम जो स्टैंडर है वो एस्षोर किया जाएं कि सीड के प्राइवेट बीच कम्पनियां उनकी जवाब देही तै करने पर जोर होगा एक बात तो यह है दूसरा यह है अनिका जी कि इसमें सबसे इंपर्टन चीज जो है वो सीड की लाइपिटी के उपर है बहुत बार देखा गया है कि सीड फेल हो जाता है लेकिन कम्पनियां पीचे हड़ जाते हैं कहते हमारी responsibility नहीं है कभी मौसम को blame करेंगे कभी साल को blame करती है कभी किसान को करती है एक वर ऐसा हुआ था कि बिहार में पाइनियर कम्पनी का सीड जो है फेल हो गया था और मक्का का और नितिश कुमार जी चीफ मिस्टर से सारा बर्डन जो है वो स्टेट को ठाना पड़ा था यह बहुत प्रॉमिनेंट केस है तो यह इसी को इंक्लूड करना बहुत जुरूरी है बिल के अंदर कि कम्पनिया कैसे लाइबर हो जब लॉस होता है सीट का या अगर वीद का लॉस सोइंग पर ही हो जाता है तो ठीक आपने शीट की कोस्ट के करती है लेकिन जब अगर उसमें फल नहीं आता या उसमें नहीं आता है क्रॉप में सब कंपनीयों को पूरी जो जो कि जो जो इसमें क्रॉप लॉस हुआ है जो और उसका प्राप्धान होना चाहि होना चाहिए क्योंकि 500 रुपए या 2000 रुपए यह सीट कंपनियों के लिए कोई मैनेंग देखता है और मुझे लगता है कि पांच लाग के साथ में कोई जेल टम पी साथ में होनी चाहिए कि आज पर हमने कभी सीट कंप सीड एक्ट के दौरा किसी को भी अंदर नहीं किया बहुत जलूरी है दिवेंद्र जी एक और बात बताएं कि देश में जीएम बीज की भी एंट्री हो चुकी है हमने हाली में ऐसे तमाम केसिस देखे जहां एश्टी बीटी कॉटन की पैरवी कर रहे थे कुछ किसांस अंगठन भी उसमें शामिल थे और वो उसको बोने की इ पूरा पड़ा रही है लेकिन उसमें एक जो रास्ता नजर आ रहा है वो यह है कि जब उन्होंने कहा कि ट्रेसिबिलिटी पूरी होगी उसमें बार कोड होगा बीज के पैकेज पे तो कम से कम जैसे यह इलिगल सीड्स हैं जिनेटिकली मॉडिफाइड चाहे वो बीटी के किसान अपने खुद के बीज बनाते हैं तो क्या उनको भी बीज बनाने के लिए किसी तरह की ट्रेनिंग या प्रेरित किया जाएगा ताकि और जो कमपनिया हैं वो उसकी जिम्मेदारी लेंगी की बीज़े मुझे पता चला है इसमें खबर में की वो खबर से वो यह पता चला है कि जो किसानों का अपना सीड्स जो सेव करते हैं और वो उसको बचा के फिर लगाते हैं उस पे कोई नकेल कसने की जूरत नहीं है कि जो भी सीड्स के पड़क्शन में आता है उसकी ट्रेनिंग होनी बहुत जरूरी है लेकिन सबसे ज़्यादे है कि जो किसानों का अपना बीज है उसको फार्मर राइस के अंदर का तो उसका इसका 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 प्राबदान होना चाहिए और उसके ओपर कोई करने की कोई जरूरत नहीं है